नमस्कार, आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास आधार कार्ड है या आपकी फैमिली का किसी भी का किसी का भी आधार कार्ड है और आपके आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है, तो आप किस प्रकार से अपने मोबाइल नंबर को अपने घर बैठे ऑनलाइन ही उसमें लिंक कर सकते हैं या आधार कार्ड में अपना मोबाइल नंबर कैसे जोड़ सकते हैं, यही सब इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे और भी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले मिलते रहे। दोस्तों, यहाँ जो, जो, जो नया अपडेट है वो इंडिया पोस्ट के माध्यम से नया अपडेट दिया गया है और यह क्या अपडेट है, आप किस प्रकार से अपने मोबाइल सॉरी अपने आधार कार्ड पर अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर कर सकते हैं, यही सब इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो चलिए समय ना गंवाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, आपको सबसे पहले आना है इस वेबसाइट पर और इस वेबसाइट का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप जैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे आपको लिंक मिलेगा, आप वहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उस लिंक पर तो ये सब आपके सामने होगा, ऐसा डैशबोर्ड होगा। तो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी service request from door step banking, यानी आपके घर तक जो है इसकी सेवा दी जाएगी। क्या क्या सेवा दी जाएंगी आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि आप यहाँ पर अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट में अपना अकाउंट खुला सकते हैं, अपना आधार एटीएम से जो है आपका जो आपने अकाउंट खुलवा रखा है तो उसमें आप अपना आधार लिंक करवा सकते हैं, बिल पेमेंट करवा सकते हैं, डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र करवा सकते हैं और पेमेंट टू डोर प्रोडक्ट और बहुत से प्रोडक्ट हैं यहाँ पर, इसके बारे में आप ये सब करवा सकते हैं। Digital life certificate, Aadhaar mobile update और चिल्ड आधार इनरोलमेंट भी करवा सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे कि जो मैं बात करने वाला हूँ वो है आधार मोबाइल अपडेट के बारे में। तो सिंपल मैं आता हूँ, यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से पेज आपके सामने आ जाता है। इस फॉर्म को आपको पूरा फिल करना है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर देखिए आपको मिस्टर मिसेज जो भी हैं आपको सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आपको अपना नाम डालना है। आपका फर्स्ट नाम है तो आप डालेंगे, लास्ट नाम है तो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, अन्यथा इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा एड्रेस फर्स्ट लाइन, यहाँ पर आपको अपना कुछ एड्रेस यहाँ पर फिल करना है और कुछ एड्रेस आपको यहाँ पर फिल करना होगा। उसके बाद आप अपनी एरिया का जो भी पिन कोड होता है, यानी जो एरिया कोड होता है, वो आप यहाँ पर डालेंगे और डालने के बाद आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर जितने भी आपके पास में जो नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस हैं जहाँ पर जो है इन प्रकार की, अ, सुविधाएं दी जाती हैं, तो यहाँ पर जितने भी पोस्ट ऑफिस हैं उनकी लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। उसके बाद जैसे आप पिन कोड डालेंगे, पोस्ट को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि सब डिवीज़न, डिवीज़न और रीजन, सर्कल और स्टेट, ये सब ऑटोमेटिक ही यहाँ पर फिल हो जाता है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ आने के बाद आपको, अ, क्या सपोर्ट लेना चाहते हैं आप, तो फ़िलहाल हमने ऊपर तो एक टिक लगा दिया था और साथ ही साथ आपको यहाँ पर कुछ करेक्टर में आपको लिख देना है। तो मैं यहाँ पर कुछ लिख देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर लिखा एड्रेस, डियर सर या मैडम, निवेदन है कि मेरे आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर लिंक करने की कृपा करें। तो मैंने यहाँ पर केवल थोड़े से ही वर्ड को यूज़ किया है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, टर्म एंड कंडीशन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर यह कैप्चा होगा, इस कैप्चा को आप यहाँ पर भरेंगे और आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे तो दोस्तों जैसे ही आप पूरा फॉर्म को फिल करेंगे और फिल करने के बाद आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से एक मैसेज आ जाता है जहां पर मिलेगा your submission has been successfully, यानी आपने जो भी फॉर्म को आवेदन किया है वो आपका फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। उसके बाद दोस्तों क्या होगा कि जैसे ही पोस्ट ऑफिस में आपकी ये रिक्वेस्ट पहुंचेगी और वहां से जो पोस्टमैन है वो आपके पते पर आपके पास आएंगे और आपने जो भी रिक्वेस्ट डाली है तो उसका सॉल्यूशन करेंगे। तो मान लीजिए आपके आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर लगना था तो वो आकर आपके घर पर ही आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर ऐड कर देंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल में, आ, सॉरी अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या छोटे बच्चों का भी इनरोलमेंट करने के लिए इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं आपको टॉपिक अच्छा लगा होगा। अगर टॉपिक अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे और भी आने वाले वीडियो आप तक सबसे पहले मिलते रहें। फिर मिलेंगे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।